बीबी स mismos दुनिया में आज देखिये ह्का बाकी है कोरोना का सबसे बुरा दौर दुनिया भर में कोरोना मरीजों की संख्या 1.8 लाग के पार लेकिन डबलूयचों की चेतावनी, अभी कोरोना का सबसे बुरा दौर आना बाकी क्या कई देशों में पाबंदियों में धील देना पढ़ रहा है भारी स्वागत थे आपका बीबी से दुनिया में मैं हूँ सारीका सिंग कवर स्टोरी में कोरोना को लेकर डबलो एचो की चितावनी पर होगी बात लेकिन पहले हैडलाइन्स भारत में रिकॉर्ड स्तर पर बढ़ रहे हैं कोरोना वारस के मामले पहली बार 24 घंटे में सामने आए 20 हजार से जादा संक्रमण के मामले संक्रमण की मौझूदा दर्य ही रही तो जल्दी रूस को पीछे चोड़ तीसरे नंबर पर जा सकता है भारत 15 अगस तक भारत की पहली कोरोना वाक्सीन लॉंच करने की भी तयारी अमरीका में 50 में से 37 राज्जियों में तेजी से बढ़ रहे हैं संक्रमण के मामले पिछले 24 घंटों में आए रिकॉर्ड चोवन हजार मामले ब्रिटन कर रहा है फ्रांस जर्मनी समेत एक दरजन देशों से आए लोगों को कारिंटीन से जील देने की तयारी चीन के साथ तनाओं के बीच लेह पहुंचकर जवानों को संबोधित किया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने चीन का नाम लिए बिना दिया विस्तारबाद के खिलाफ संदेश पाकिस्तान की राजधानी इसलामाबाद में एक हिंदू मंदर के निर्माण को लेकर खड़ा हुआ विवाद चीन ने जेंग यांग जियोंग को हौंग कॉंग में निक्त किया अपना नया सुरक्षा प्रमुख कट ठचवी वाले जेंग यांग जियोंग प्रधर्शिन कारियों से सकत तरीके से निपटने के लिए जाने जाते हैं इन में से कुछ एहम खबरों की चर्चा आज होगी बीवी से तुनिया में कोरोना महामारी दुनिया भर में पांच लाख बीस हजार से भी जादा लोगों की जान ले चुका है इसके बावजू डबलो एचो का कहना है कि सबसे बुरा दौर तो अभी आया ही नहीं है वो आना बाकी है तो भला कौन कौन से देशों में इसके और पहलने की आशंका है और डबलो एचो की इस चेतावनी की क्या माइने है इसी पर बात करेंगे कवर स्टोरी में विश्व स्वास्ते संगठने चेतावनी दी है कि कुरोना वाइरस अभी खत्म होने से कोसो दूर है और सबसे बुरे हालात का सामना करना अभी भी बाकी है डबलो एचो महाने देशक ने कहा कि कुछ देशों में हालात सुधरने के बावजूद महामारी अब भी तेजी से फैल रही है और जैसे जैसे पाबंदिया घटाई जा रही है संक्रमण की सेकेंड वेव देखी जा रही है दुनिया में करोना वाइरस के मरीजों की संक्या एक करोड आठ लाग के पार जा चुकी है पांच लाग बीस हजार से जादा लोग जान गवा चुके हैं तो किस-किस देश में ये वाइरस सबसे तेजी से फैल रहा है दुनिया भर में प्रार्थना हो रही है और विरोत प्रदर्शन भी इसके बीच मौत का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है संक्रमण के करीब 15 लाख मामलों और 61,000 से ज्यादा मौतों के साथ ब्राजील दुनिया का दूसरा सबसे प्रभावित देश है पहले नंबर पर है अमरीका जहां रोजाना संक्रमण के हजारों नए मामले सामने आ रहे है फ्लोरीडा, एरिजोना और टेकसस में शहरों को दोबारा खोलने की योजना रोग दी गई है विश्व स्वास से संगठन ने दुनिया भर के नेताओं और लोगों को सक्त चेतावनी दी है मुझे ये कहते हुए दुख हो रहा है लेकिन सबसे बुरा दौर आना अभी बाकी है और ऐसे माहौल और हालाद में हमें हालाद बत्तर होने का डर है हम सब अपनी जाने बचा कर आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन करवी सच्चा यही है कि हम इसके आसपास भी नहीं है पेरू में इन मरीजों और उनके परिजनों का संगर्ष खत्म नहीं हो रहा है वहां संक्रमण के करीब 3 लाख मामले हैं जो इसके शेत्र फल के हिसाब से दुनिया में सबसे ज्यादा है पेरू ऑक्सीजन की कमी से भी जूज रहा है ऑक्सीजन किराए पर लेने के लिए उन्हीं काफी पैसे खर्च करने पर रहे है मेरे और मेरे जैसे तमाम लोग जिन्हें ऑक्सीजन की ज़रूरत है उनके लिए उसे किराए पर लेना बहुत महँगा है भारत में संक्रमण के मामले 6 लाख से उपर हो गए हैं और ये संख्या लगातार बढ़ रही है ये कर्मचारी संक्रमित लोगों का पता लगाने के लिए घर घर जा रहे हैं लोग अक्सर चौकनने हो जाते हैं टेस्टिंग कम हो रही है जिससे कई मामले सामने नहीं आ रहे कुछ देशों का मानना है कि उन्होंने हालात काबू कर लिये हैं ग्रीस समेट यूरोप के कई हिसों में यात्रा से जूड़ी पाबंदियों में ठील दे दी गई है पश्चिमी यूरोप के सबसे प्रभावित देश ब्रिटन में पाबंदियों में ठील दी जाने लगी है लेकिन मिड्लाइंड में मामले अचानक बढ़ने के बाद कड़ा लॉकडाउन लगा दिया गया है डबलुएचो का कहना है कि संक्रमण रोकने के लिए हमें अंतराश्ट्रिय समन्वे को और बहतर बनाना होगा उसके मुताबिक आम लोगों की मदद से संक्रमण रोका जा सकता है लोग आपस में दूरी रखें, नियमित अंतराल पर हाथ दोते रहें स्वास्त अधिकारी जोर दे रहे हैं कि अभी सब रखोने का समय नहीं है क्योंकि आगे सफर लंबा है चार जुलाई को अमरीका में जश्ण मनाया जाता है लेकिन इस बार इस पर कोरोना वाइरस का साया है इस दिन वहाँ सुतंतुरता दिवस मनाया जाता है लेकिन इस बार पाबंदियों के साथ वहाँ पर जश्ण मनाया जाएगा वहाँ कई बीचेस को बंद कर दिया गया है साथी किसी भी तरह की आतिश बाजी पर भी रोक लगा दी गई है टेकसिस के गवर्नर ग्रेग अबॉर्ट ने सारवजनिक जगों पर लोगों के मास्क पहनने की हिदायत दी है वहाँ एक ही दिन में आठ हजार से ज़ादा केस सामने आए है टेकसिस अमरीका के उन राज्यों में से एक है जिन्होंने सबसे पहले लोगडाउन हटाया ग्रेग बॉर्ट ने तब उम्मीद जताए थी कि राज्य की अर्थवेबस्था इससे पट्री पर लोटेगी जॉन हॉपकिन्स युनिवर्सिटी के मुताबिक पिशले 24 खंटों में अमरीका में 54,000 से ज़ादा नए मामले आए हैं जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है 4 जुलाई को अमरीका की आजादी के दिन आमतर पर न्यूजों के सैलानियों की चहल पहल रहती है लेकिन कोरोना ने यहाँ परियटन का रंग बिगाड़ दिया है टूरिस्ट भी अब घरों में बंद है देखे ए रिपोर्ट समंदर से स्टैच्यू अफ लिबर्टी का नजारा शांदार होता है हाबर क्रूस से इसे देखने में भी कोई रुकावट नहीं है न्यूयोक में सेलानी बेहत कम है महमारी का केंदर होने की वजह से परियटक यहां नहीं आ रहे और शहर को रोजाना लाखों डॉलर का नुकसान हो रहा है राइन फेंडर मैनहेटन के बावरी में एक होटल के मैनेजर है अमरीके परियटकों ने कमरे बुक करने तो शुरू कर दिये है राइन इस शीशे के पीछे से महमानों के स्वागत का तरीका तलाश रहे है लेकिन नोमा डबोफ के जैसे स्टाफ को सुरक्षित महसूस करवाना चुनाती है नोकरी जाने के बाद वो एक फूड बैंक में अपनी सेवाईं दे रही है नोमा का यूनियन सुरक्षित रहने पर जोर दे रहा है लेकिन वो होटल के काम पर लौटनी को लेकर दुविधा में हैं क्योंकि बहाँ गैस्ट ज्यादा होते हैं एक आम दिन में आने और जाने वाले गैस्ट मिला कर तीन सो से जादा लोग होते हैं आपको जुलाई में काम पर लौटनी की कितनी उमीद है मुझे नहीं पता मैं नहीं जानती कि ट्रेन से मैनहेटन तक आने पर कैसा लगेगा मैं तो इंतजार कर रही हूँ मैं देखूंगी कि क्या महसूस करती हूँ न्यूयोक परेटन के लिए दुनिया की सबसे मशूर जगाओं में से एक है आम तोर पर यहां हर साल 6 करोड लोग घूमने आते हैं और ये साफ नहीं है कि हालात कब तक सामाने होंगे जॉनितन बाल्स न्यूयोक की एकॉनमी पर काम करने वाला एक ठिंक टैंक चलाते हैं क्वीन्स के इस पार्क में 1964 में वर्ल्ड फियर आयो जित हुआ था वे कहते हैं कि इस शहर में गजब की ख्शमता है हमें लोगों को ये दिखाना होगा कि इस शहर किसी भी आपदा से निपट सकता है ताकि लोग खुद को इस महामारी से सुरक्षत महसूस कर सकें 9-11 के हमले के बाद दुनिया भर के लोगों में न्यू यॉर्क आने को लेकर एक डर था कि कहीं यहां दुबारा आतंकी हमला ना हो जाए लेकिन इस शहर ने लोगों को सुरक्षत महसूस कराने के लिए कई कदम उठाए सवाल ये है कि ऐसा क्या किया जाए जिससे मैनहेटन दुबारा डॉलर लुटाने वाले परयाटकों से भर जाए कोरोना की वैक्सीन शायद ये भरोसा जगा सकती है शायद अगले साल 4 जुलाई को न्यू यॉक की रॉनक लॉटे और ये इस सैलानियों से गुलजार हो जाए और वक्त एक ब्रेक का है ब्रेक के बाद दिखाएंगे ले पहुचे प्रधान मिंत्री नरिंद्र मोदी ने चीन का नाम ले बेना क्या दिया संदेश और एक्सपर्ट्स क्यों दे रहे हैं फाइब जी को लेकर सतरक रहने की सला जानेगे एक प्रेक के बाद आप देख रहे हैं बीबी से दुनिया मैं हूं सारेका सिंग भारत चीन तनाओं के बीच प्रधान मिंत्री नरिंद्र मोदी आज सुबह अचानक ले पहुचे और महा सीमा परतेनाथ सेना के जवानों को संबोधित किया उनके होसला अफजाई की उन्होंने चीन का नाम तो नहीं लेकिन कहा कि विस्तारबाद का दौर अब खत्म हो चुका है विस्तारबाद नेहीं मानवता का सबसे ज़्यादा ही तिया मानवता को विनास करने का प्रयास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हो गिया है उसने हमेशा विश्व शांती के सामने खत्रा पैदा किया और साथ यो ये न भूले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिद गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है इस पर चीन ने भी अपने प्रत्रिया दी है चीन के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता ने कहा है कि इस समय किसी भी पक्ष को ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे कि दोनों देशों के बीच और तनाव बढ़े और 15 और 16 जून की दर्मयानी रात गल्वान में भारत चीन के बीच हिंसक जड़प हुई जिसमें भारत के 20 चवान मारे गए फिर 29 जून को भारत में सीमा विवाद का जिकर के बिना 69 चीनी आपस को बंद कर दिया क्या इस विवाद में भारती खोफिया एजनसीों की समेक्षा की जरूरत है यही सवाल पूछा बीवी से समवादा था जुगल परोहित में रिटाइड लेटिनेंट जनरल एस बेदी से जो मार्श 2020 तक डिफेंस इंटेलिजिंस एजनसी के प्रमुक थे सुनियन उन्होंने क्या कहा डिफिनेटली इसके उपर स्टडी होना चाहिए और हमें यह नौई यह सिर्फ इस इंसीडेंट की जानकारी के लिए ही इंपॉर्टन नहीं है बट आगे समय में भी हमारे को अपने सिस्टम के अंदर इंपॉर्व्मेंट लाने के लिए बहुत इंपॉर्टन है प्यूर्ली मिलिटरी के अंदर यह रिव्यू कोई माइने नहीं रखेगा यह जो रिव्यू है जैसे हमने पिछली बार कारगिल के समय में यह रिव्यू किया था जिसके अंदर टास्क फॉर्स बनके सारी एजेंसी के जो कारवाई थी उसके उपर जो है प्रॉपर स्टडी की गई थी उसी मताबिक यह रिव्यू पूरा होलसम होना चाहिए और नाट ओनली डिफेंस रिव्यू एक कारगिल रिव्यू जैसा हमारा एक बेंचमार्क होना चाहिए उस तरफे हमें बात करनी चाहिए और सिस्टम को ओर ओर और उस तरह से ट्यून करने की जरूरत होनी चाहिए वैसे अमरीका ने भी चीन की दो कमपनियों खावे और जेड़ टी-ई को राष्ट्रे सुरक्षा के लिए खत्रा बताया है क्वावे भारत में 5G नेटवर्क की ट्राइल में हिस्सा लेना चाहती है लेकिन अब कमपनी के खिलाफ कारवाई का सरकार पर दबाव बढ़ रहा है वाशिंटन में BBC संबादाता विनीत खरे ने बात की अमरीकी Federal Communications Council के चेर्मेन अजीत बाई से और पूछा कि भारत ने उनसे चीनी आप्स पर जो कारवाई की है उसे वो कैसे देखते हैं यह एक एहम कदम है मैंने देखा कि दो दिन पहले यह आदेज दिया गया और यह दर्शाता है कि भारत में दक्षण एशिया में पूरी दुनिया में चीन की टेक कमपनियों को लेकर जिन पर चीन की कम्यूनिस्ट पार्टी का असर है चिनता बढ़ रही है खासकर ऐसे वक्त जब यह कम्यूनिकेशन नेटवर्क और कमपनियां और प्लेटफॉर्म आपस में जुड़ी हुई है और आस्ट्रिय सीमाओं की परवाह नहीं करती यह सभी के लिए खत्रा है भारत सरकार के लिए खत्रा है भारत के लोगों के लिए यह खत्रा है यह प्रतिबंद आगे कैसे बढ़ता है इसे हम बहुत गौर से देखेंगे और हम ऐसे विश्यों पर भविश्य में साथ काम करना चाहेंगे फाइव जी अर्थ व्यवस्था के बहुत महत्वपूर्पक्ष की बुनियाद होगी इसलिए यह ऐसा विशा है जिस पर हम जोखिम नहीं ले सकते यह वक्त है उन कदमों को उठाने का जिन से कहीं ऐसा नहो कि आपके निटवर्क में असुरक्षित सामान और सर्विसिस का इस्तिमाल हो जिनें बाद में हटाने और बदलने में भारी खर्च और वक्त लगे चीन की कमिनिस्ट पार्टी ने साफ कर दिया है कि वो ऐसे हर मौके का फाइदा उठाना चाह रहे हैं यह किसी भी देश के पक्ष में नहीं होगा चाहे वो अमरीका हो या अगर मैं कहूं तो भारत तो अमरीका और भारत दोनों ही तरफ से चीन पर दबाव देने की कोशिश हो रही है और एक ब्रेक के बाद दिखाएंगे इसलामाबाद में एक मंदर के निर्मान पर क्यूं खड़ा हुआ विवाद तो मिलते हैं एक ब्रेक के बाद पाकिस्तान की राजधानी इसलामाबाद में पहला हिंदो मंदर बनाया जा रहा है इसके लिए जमीन भी मिल गई थी लेकिन फिर इसका विरोड शुरू हो गया इस मंदर के खिलाफ एक फत्वा भी जारी किया गया और मंदर का निर्मान का काम रखवाने के लिए कोट में एक अपिल भी दायर की गई देखिए पाकिस्तान से बीबी से समवादाता शुमाईला जाफरी के रिपोर्ट ये पाकिस्तान के कैपिटल इसलामबाद में पहले हिंदू मंदर की कंस्टुक्शन साइट है पाकिस्तान की सरकार ने मंदर के लिए तकरीमन चार किनाल जमीन अलॉट की है कुछ लोग निया मंदर बनाने की मुखाफة भी कर रहे हैं इसलामबाद के एक वकील ने हाई कोट में मंदिर की तामीर रोकने के लिए दर्खास दी है वकील को इतराज है कि शहर के मास्टर प्लान में ये प्लाट मंदिर के लिए नहीं था और सरकार मास्टर प्लान की खिलाफ वर्जी कर रही है अदालत ने मनसूबे पर स्टे और्डर जारी नहीं किया लेकिन कैपिटल डिवेलिप्मेंट अथॉरिटी के अफसरों को तलब किया है इमरान खान कहते हैं कि उनकी सरकार के लिए माइनौरिटी के हक भी मुसल्मानों के जैसे हैं लेकिन इमरान खान के एक कोईलेशन पार्टनर ने भी नया मन्दर बनाने की मुखालफत की है हिंदू कम्यूनिटी इस रियाक्शन पर गुसे में है तो यहां इसलामबाद में अगर मंदर खुल गया तो जो है हमारे मुसल्मान भायों को कोई अतराथ नहीं होना चाहिए इसलामबाद में कृष्टना मंदर की तामीर के मनसूबे की सिंबॉलिक वैल्यू अपनी जगा है लेकिन पिछले कुछ साल में पाकिसान की सरकार्ने मुल्क भर में माइनॉरिटीज के रिलिजिस हेरिटेज को रिस्टोर करने के लिए भी अर्बो रुपया खर्श किया है और ये हैं स्लेटी रंग के खास प्रजाती के भेडिये सत्तर के दिशक में इनकी प्रजाती लगभग विलूपत हो गई थी पर अब अच्छी खबर आई है मेक्सिको से जहां इन बेडियों के आट बच्चों का जन्म हुआ है और कुछ इस तरह ये बेडिये के बच्चे खेल और मस्ती में जुड़े तो कारिकरम आपको कैसा लगा बताने के लिए आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी सारे का पर तो बीबीसी दुनिया में फिलहाल इतना है कर दो है